हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। स्वाद चैनल में आप लोगों का आज एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ पंजाब का फ़ेमस सरसों का साग। तो ये खाने में बहुत टेस्टी बनता है और मैं इसे बना रही हूँ बिल्कुल पारंपरिक तरीके से, यानी बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल में, जैसा हमारे पंजाब में बनाया जाता है। तो आइए फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि मैंने ये टेस्टी वाला पंजाब का फ़ेमस सरसों का साग कैसे बनाया है। सबसे पहले सरसों का साग बनाने के लिए हमें चाहिए सरसों। ये है सरसों का साग, बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा साग है। हमारे जो नेबर है ना पड़ोसी, उनके यहाँ पिंड से ये साग आता है। पिंड यानी गाँव, पंजाब में गाँव को पिंड कहते हैं। तो उनके गाँव से ये साग आया था, उन्होंने मुझे दिया। बिल्कुल ताज़ा और हरा साग है। आपने सबसे पहले क्या करना है कि आप साग को अच्छी तरह से धो लो। मैंने इसको धो लिया है और एक छलनी पर रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। फिर आपने क्या करना है कि आप इसकी जो डंठलें होती है ना, जो मोटी मोटी है, बस उसका हल्का सा छील दो। जिस तरह से मैं छील रही हूँ ना वीडियो में, इस तरह से। वो भी आपने इसे तब छीलना है अगर आपका साग पका हुआ है। मेरा साग पका हुआ बिल्कुल भी नहीं है, मैं आपको दिखाने के लिए सिर्फ़ छील कर दिखा रही हूँ। ये साग जो है ना बिल्कुल नरम है। ये देखिए जो इसके मैं निकाल रही हूँ ना डंठल, इस तरह की जो ये मोटी मोटी डंठल है, ये देखिए इस तरह से ऐसे आप निकाल लीजिए, बहुत आसानी से निकल जाती है। और जो इसकी डंठलें है ना, उसका यूज़ आपने साग में ज़रूर करना है, डंठलों को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। तो सारी डंठलों को आपने साग के साथ में ही काटना है। पहले इस तरह से छील लीजिए। अगर आपको लगे कि पका हुआ है थोड़ी सी डंठलें तो आप इस तरह से छील सकते हैं। वैसे ये जो मैं निकाल रही हूँ ना छील के, ये भी बिल्कुल सॉफ्ट है, लेकिन मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसको कैसे छीला जाता है। तो ये देखिए सारे साग को जो भी मोटी मोटी डंठल हैं उस तरह को हम इस तरह से छील लेंगे। तो सारे साग को मैंने छील लिया है, साफ कर लिया है बिल्कुल। और उसके साथ में मैंने ली है एक पालक की गुच्छी और साथ में लिया है बथुआ, जिसको बाथू भी कहते हैं। बाथू और पालक में बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है, आप इसको अच्छी तरह से वॉश कर लीजिएगा। अब हमने क्या करना है कि बाथू जो होता है ना, उसको हमने पत्तियां पत्तियां तोड़ के अलग करना है, यानी जो बाथू की डंठल है ना, उसका यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। जो उसकी डंडी है ना डंठल, उसको आप हटा दीजिए और जो उसकी पत्तियां है ना, उसको निकाल के अलग कर लीजिए। इस तरह से सारे बाथू को हम तोड़ लेंगे, पालक को भी तोड़ लेंगे और अच्छी तरह धो के मैंने यहाँ पर पालक, बाथू और साग को कट कर लिया है। ये साग करीब मेरा सरसों का जो साग था ना, वो करीब डेढ़ किलो था। तो डेढ़ किलो सरसों का साग है, एक गुच्छी पालक और एक गुच्छी बथुए की है। साथ में मैंने दो टुकड़े लिए अदरक के, दस बारह कलियां ली हैं लहसुन की और पाँच छः हरी मिर्चें ली हैं। अब आपने क्या करना है, जिस बर्तन में भी आपने साग को बनाना है ना, वो बर्तन लेने, मैं इसे कुकर में बना रही हूँ, बड़े साइज़ का कुकर लें और उसमें अपने साग को डाल दें। बथुए को काटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि बथुआ जो है बहुत जल्दी गल जाता है। और साथ में डाल दें इसमें लहसुन की कलियाँ और साथ में हरी मिर्च। पंजाब में बिल्कुल इसी तरीके से साग बनाया जाता है। बीच में आप अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जब डालेंगे ना, तो आप देखिएगा साग में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अदरक को आप कद्दूकस करके डालिएगा और फिर जो बाकी बचा हुआ साग है वो उसके ऊपर डाल दीजिए। मेरा साग एक ही कुकर में आ गया था। अगर आपका साग ज़्यादा है, कुकर में नहीं आ रहा है, तो आप गैस पर रख दीजिए कुकर और थोड़ी देर बाद देखिएगा साग जो है नीचे चला जाता है, यानी थोड़ा दब जाता है, उसके बाद साग आप और डाल सकते हैं ऊपर, फिर आप इसको प्रेशर लगा सकते हैं। साथ में डाल दीजिए थोड़ा सा नमक और एक गिलास पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। एक सीटी में तेज़ आंच पे लगाई है इसमें और कम से कम 20 मिनट तक मैंने इसको धीमी आंच पर पकाया है। जब बिल्कुल अच्छी तरह प्रेशर निकल जाए ना, तब आप कुकर को खोलिए। बीच में आप एक दो बार चेक भी कर सकते हैं, कई बार ऐसा होता है कि पानी का अंदाज नहीं पड़ता है, क्योंकि पंजाब में क्या होता है कि ये खोल के पकाया जाता है चूल्हे पर, तो उसमें पानी दिखता रहता है और ये बहुत टेस्टी बनता है क्योंकि ये चूल्हे पर तो घंटों पकाया जाता है। तो आप देखिए बढ़िया तरीके से इसकी डंठलें भी आपने देखा ना बिल्कुल गल चुकी हैं। अब आपने क्या करना है, बारी आती है इसको घोटने की। हमारे यहाँ पंजाब में इसको घोटने के लिए एक घोटना आता है लकड़ी का, जैसे मथानी होती है ना, उससे घोटा जाता है। यहाँ पर कोई मिक्सी का यूज़ नहीं किया जाता पंजाब के स्पेशली गाँव में, यानी पिंड में, उसको हाथ में जो घोटना होता है ना लकड़ी का, उससे घोटा जाता है। लेकिन मैं इसे हैंड ग्राइंडर से घोट रही हूँ क्योंकि मेरे पास वो लकड़ी का घोटना नहीं है, क्योंकि मिक्सी में जब हम साग को चलाते हैं ना तो वो बहुत ज़्यादा बारीक हो जाता है और उसका बिल्कुल भी वो फ्लेवर नहीं आता जो सरसों के साग का होता है। मैंने इसको अच्छी तरह से घोट लिया है। अब बारी आती है इसमें मक्की का आटा मिलाने की। गरम गरम साग को आप घोटिएगा, साग आपका बहुत आसानी से घुट जाएगा। और इसमें मैंने डाल दिया है तीन टेबल स्पून भर के मक्की का आटा। मक्की का आटा फ्रेंड्स इसमें इसलिए डाला जाता है ताकि जब साग और पानी जो अलग अलग दिख रहे होते हैं ना, वो अलग अलग बिल्कुल भी ना दिखे और जो साग में एक्स्ट्रा पानी है वो मक्की का आटा सोख लेता है। बस मक्की का आटा डाल के भी आप इसको अच्छी तरह से चला दीजिए। और तब तक आप क्या कीजिए, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं ना, वो जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर कर दीजिए। जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं वो मेरे पेज को ज़रूर फॉलो करें। तो ये देखिए बढ़िया सा साग घुट गया है ना, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ है जैसे चटनी होती है, ये इसी तरह का साग यहाँ पर रखा जाता है। अब बारी आती है इसमें तड़का लगाने की। यहाँ पर क्या होता है पंजाब में, मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर जो साग बनता है ना, उसको एक साथ तड़का नहीं लगाया जाता है। जितना साग खाना होता है उतने साग में तड़का लगा लेते हैं, बाकी साग उठा के फ्रिज में रख देते हैं और फिर उसको जब खाना होता है तब उसमें तड़का लगाते हैं। और जो ताज़ा ताज़ा साग होता है ना, उसको तो यहाँ पर घर का बना जो मक्खन होता है ना, वो उसके ऊपर डाल के वैसे भी खा लिया जाता है। लेकिन मैं इसमें तड़का लगा रही हूँ। आपने क्या करना है, गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख ली है और उसमें डाल दिया है देसी घी। आप इसमें देसी घी का तड़का लगाइए, देखिए बहुत मज़ा आएगा। और साथ में डाल दिए दो बारीक कटे हुए प्याज। जब प्याज हल्के से आपके भुन जाए ना, फिर आप डाल दीजिए उसमें अदरक लहसुन। ये मैंने अदरक और लहसुन का एक टेबल स्पून भर के कुटा हुआ लिया है। अदरक लहसुन को मैंने कूट लिया था। अगर आप चाहें तो अदरक और लहसुन को काट के भी ले सकते हैं, यानी बारीक बारीक कट कर लीजिए, उसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें कुटा हुआ डाल रही हूँ। जब आपका अदरक लहसुन हल्का सा भुन जाए, यानी इसे बस तीन चार मिनट तक भूनना है ताकि जो उसका अदरक लहसुन का कच्चापन है ना वो निकल जाए। फिर आप डाल दीजिए इसमें दो तीन हरी मिर्च मैंने ली थी बारीक कटी हुई, वो डाल दिए। साथ में डाल दिए मैंने दो टमाटर मीडियम साइज़ के बारीक बारीक कट करके। हल्का सा मैंने नमक भी डाल दिया है। नमक साग के साथ में भी हमने डाला था, आपने देखा था, तो आपने नमक बहुत ध्यान से डालना है। बाद में आप टेस्ट कर सकते हैं, अगर आपको नमक कम लगे तो आप इसमें और डाल सकते हैं। अब मैं सिर्फ उतने ही साग में तड़का लगा रही हूँ जितना साग मैंने खाना है, बाकी साग मैंने उठा के रख दिया है फ्रिज में।
ये देखिए, बढ़िया सा साग हमारा बन के रेडी हो गया है। इसमें मैंने साग डाल दिया और उसको भून लीजिए कम से कम पाँच मिनट तक। आपको देखकर ही लग रहा होगा कितना बढ़िया साग बन के ये रेडी हुआ है। ये मैंने आपको बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बताया है साग, जैसा कि हमारे पंजाब में बनाया जाता है। यहाँ पर लाल मिर्च का यूज़ साग में बिल्कुल भी नहीं किया जाता है तो मैंने इसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ़ हरी मिर्चों का यूज़ किया है। हरी मिर्च को आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो टेस्टी वाला पंजाब का फ़ेमस बढ़िया वाला साग बन के हो गया है रेडी। मैंने आपके साथ में जो भी बारीकियाँ थी साग बनाने की वो शेयर की है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में वीडियो को मेरी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो टेस्टी वाला सरसों का साग बनके हो गया है रेडी। सर्दियों के मौसम में अगर आप पंजाब आएँगे ना तो आपको यहाँ पर सरसों का साग और मक्की की रोटी हर घर में मिल जाएगा। लास्ट में मैंने इसमें देसी घी में सूखी मिर्च डाल के थोड़ा सा तड़का लगा दिया है, जो खाने में बहुत मज़ेदार लगता है, जो यहाँ पंजाब के रेस्टोरेंट होते हैं ना, ढाबे, उसमें लगाया जाता है। जल्दी मिलूँगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.